आज से ठीक एक साल पहले यानी कि 9 सितंबर 2022 को इंडियन सिनेमा को बदलने वाली मूवी आई थी ब्रह्मास्त्र। और इस फिल्म ने हॉलीवुड इंडस्ट्री को अच्छे से बता दिया था कि भारत में भी माइकोलॉजिकल एक्सपेक्ट को करते हुए सुपर हीरो वाली जियोग्राफिक मूवी अच्छे से बन सकती है। कुछ ऐसी भी फिल्में होती है जो चुपचाप अपना काम कर जाती है और जितना क्रेडिट उस मूवी को मिलना चाहिए वो सिर्फ एक सपना बन के रह जाता है। ब्रह्मास्त्र मूवी काफी लोगों को पसंद आई थी और काफी लोगों ने इस मूवी का मजाक उड़ाया था और कुछ लोगों ने इस मूवी को अप्रिशिएट किया कि बॉलीवुड की तरफ से कुछ नया कंसेप्ट आया है और कुछ लोगों ने इस फिल्म को नकारा भी था। इसीलिए बहुत से लोगों ने यह मान लिया था कि अब इस मूवी के नेक्स्ट पार्ट नहीं आएंगे, लेकिन किसी ने भी इस बात पर गौर नहीं किया कि इंडियन सिनेमा की ये पहली मूवी है जिसमें वीएफएक्स का इतना ज्यादा यूज किया गया है। और आखिरकार एक साल के बाद इस मूवी के डायरेक्टर आर्यन मुखर्जी ने एक वीडियो शेयर करते हुए बता दिया कि पार्ट टू और पार्ट थ्री की तैयारी जोर शोर से चल रही है। डायरेक्टर साहब ने पहले भी कई इंटरव्यू में कहा था कि उन्होंने पार्ट वन के साथ साथ पार्ट टू और पार्ट थ्री के कई सीन को ऑलरेडी शूट कर लिया है। असल में कुछ ही टाइम पहले एक न्यूज बाहर आई थी कि ब्रह्मास्त्र के जो प्रोड्यूसर करण जौहर थे वो कुछ रीजन की वजह से इस मूवी से अलग हो गए हैं। तब से हर कोई कंफ्यूज हो रहा था कि इस मूवी का अगला पार्ट आएगा या नहीं। और अब पार्ट टू की ऑफिशियल announcement खुद डायरेक्टर आर्यन मुखर्जी ने कर दी है। एक तरह से देखे तो ब्रह्मास्त्र हॉलीवुड को टक्कर देने वाली मूवी थी। एक ऐसा सुपर हीरो जिसका डायरेक्ट कनेक्शन हमारी माइथोलॉजी यानी कि हिस्ट्री के साथ जुड़ा हुआ है। ये मूवी जितनी एक्साइटिंग है उतनी ही ज्यादा जरूरी भी है। ब्रह्मास्त्र टू का टाइटल देव रखा गया है जो कि डायरेक्टली पार्ट वन के साथ कनेक्टेड है और ब्रह्मास्त्र का ऑफिशियल कंसेप्ट ऑडियंस के साथ शेयर किया गया है जिसे कुछ टाइम के बाद फिल्म में कन्वर्ट किया जाएगा। इस मूवी में सबसे बड़ा सरप्राइज है देव का फर्स्ट लुक और पार्ट वन में देव के कंसेप्ट को देखकर अच्छी तरह से समझ में आ रहा है कि इस बंदे को इतनी ज्यादा हाइप क्यों मिल रही है। और एक तरह से देखे तो देव कोई और नहीं बल्कि महादेव है। लोगों में और एक कंफ्यूजन ये भी है कि देव के कैरेक्टर में असल में कौन है। इस कैरेक्टर के लिए कई एक्टर्स जैसे कि केजीएफ के रॉकी भाई और दूसरे नंबर पर रणवीर सिंह का नाम लिया जा रहा है। और कई लोग ये भी अज्यूम कर रहे हैं कि देव के कैरेक्टर में कोई और नहीं बल्कि सबके चहेते ऋतिक रोशन है। और अगर हकीकत में देव के कैरेक्टर में ऋतिक रोशन है तो ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर बहुत ही बड़ा धमाका कर सकती है। अभी तो हम सिर्फ इस मूवी के बारे में अनुमान लगा रहे हैं, लेकिन जब ये सारी बातें सच होगी और जब ये मूवी रिलीज होगी तब ऑडियंस इस मूवी को देखने के लिए थिएटर में टूट पड़ेगी। और अगर हम ब्रह्मास्त्र टू के कंसेप्ट को ध्यान से देखें तो पहले ही कॉन्सेप्ट में हाथ में त्रिशूल लेकर घोड़े पे सवार जो बंदा दिख रहा है वो कोई और नहीं बल्कि देव है और उसका नेचर विलन वाला नहीं बल्कि हीरो वाला है। और इस मूवी में पर्टिकुलर देव की बैक स्टोरी के बारे में बताया जाएगा और इस मूवी की स्टोरी देव, शिवा और अमृता के कैरेक्टर के आसपास घूमती रहेगी। तो दोस्तों आपको क्या लगता है कि असल में इस मूवी की स्टोरी क्या होगी और देव के कैरेक्टर में कौन होगा, ये बात हमें कमेंट करके जरूर बताना। तो चलिए मिलते हैं हम हमारे अगले वीडियो में।